तो एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है। जैसा कि हम अभी बात कर रहे थे विभिन्न लग्नों के लिए अभी जो जून का महीना आने वाला है ये किस प्रकार से बीतेगा, यहाँ हम बात करेंगे कन्या लग्न वालों के लिए। तो आपका जो चार्ट है वो कुछ इसी प्रकार से दिखेगा जून महीने के दौरान, और जून महीने में जो आपको ग्रहों की प्लेसमेंट दिखेगी वो भी इसी चार्ट के हिसाब से ही दिखने वाली है। तो इससे पहले कि हम इस चार्ट के बारे में, प्लेसमेंट के बारे में बात करें, सबसे पहले गोचर को देख लेते हैं। गोचर में अगर हम बात करेंगे तो सबसे पहले गोचर में सूर्य को देखते हैं। सूर्य पंद्रह, तो सूर्य सबसे पहले पंद्रह जून तक वृषभ राशि में रहने वाले हैं। इसके बाद इनका प्रवेश मिथुन राशि में होगा। बुध की जहां तक बात है, बुध चौदह जून तक वृषभ राशि में रहेंगे। इसके बाद इनका गोचर मिथुन में होगा और लगभग मंथ एंड में उनतीस जून से ये कर्क राशि में प्रवेश कर जाएंगे। शुक्र का गोचर बारह जून तक वृषभ राशि में होगा और इसके बाद इनका प्रवेश मिथुन में होगा। मंगल के गोचर की जहां तक बात है, मंगल अपनी खुद की राशि यानी मेष राशि में ही रहेंगे। एक जून से इनका प्रवेश मेष राशि में होगा। गुरु का गोचर वृषभ राशि में रहने वाला है, शनि कुंभ राशि में रहने वाले हैं और उनतीस जून से शनि वक्री होने जा रहे हैं। चंद्रमा एक जून को मेष राशि में गोचर करते हुए दिखेंगे। Rahu और Ketu के गोचर को अगर हम लोग देखेंगे तो इनमें अभी फिलहाल कोई बदलाव नहीं है। जहां Rahu मीन राशि में गोचर कर रहे हैं, वहीं Ketu कन्या राशि में फिलहाल गोचर करते हुए दिखेंगे। तो ये गोचरीय स्थितियां हैं। इसके बाद अब हम देखते हैं इसका जो परिणाम आने वाला है वो आपके लिए कैसा रहेगा। देखिए, सबसे पहले तो आपके लग्न से स्टार्ट करते हैं। लग्नेश आपके बुध हैं। बुध आपकी कुंडली में दसवें घर के भी स्वामी हैं और बुध का गोचर हो रहा है आपके नाइन्थ हाउस में। नाइन्थ हाउस में बुध का गोचर आपके लिए बेहद खास रहेगा। यहाँ पर चार चार ग्रह एक साथ रहेंगे, चार ग्रहों की यहाँ युति भी बनेगी कुछ समय के लिए। तो ये स्थिति में आप एक तो कोई लंबी दूरी की यात्रा कर सकते हैं अपने हायर एजुकेशन पर्पज के लिए, अपना करियर पर्पज के लिए। इसके साथ साथ आपका कहीं ना कहीं कोई ना कोई ट्रांसफ़र अभी अभी हुआ होगा कुछ समय पहले, या अभी फ़िलहाल होने के भी काफ़ी ज़्यादा चांसेस बनेंगे। तो ये जो है यहाँ पर क्योंकि दसवें भाव के स्वामी होकर नाइन्थ में है, ऐसे में अपने कार्य क्षेत्र के लिए या तो कोई लंबी दूरी की यात्रा करना, आपका कोई भी ट्रांसफ़र वगैरह होना, या फिर आपका अपने कैरियर पर्पज से विदेश जाना, कोई बहुत विदेश की कोई बहुत लंबी दूरी की यात्रा होना, ऐसा यहाँ संभावित है। बुध की ये स्थिति में वास्तव में आप अच्छा फील करेंगे जब भी आप यात्रा करेंगे। इसके साथ साथ आपको काफ़ी नए अनुभव मिलेंगे, आपको कुछ ज्ञान की भी प्राप्ति होगी। इसी प्रकार से बुध यहाँ दिखाते हैं कि आप थोड़े मनी माइंडेड रहेंगे। बुध का युति शुक्र के साथ है, तो ऐसे में थोड़े से मनी माइंडेड आप जरूर रहने वाले हैं। इसके अलावा आप कुछ ना कुछ नए एक्सपीरियंस हमेशा हासिल करते रहेंगे। इस मंथ में कुछ ना कुछ नया सीखने पे फोकस करते रहेंगे। बुध की यह स्थिति की वजह से वास्तव में आपका कम्युनिकेशन बहुत ज़्यादा बेहतर होगा। बुध का दृष्टि आपके तीसरे भाव पर है और साथ में इन सभी ग्रहों का दृष्टि भी तीसरे भाव पर है। ऐसे में आप अपनी काबिलियत का बेहतर से बेहतर इस्तेमाल कर सकेंगे, अपनी क्षमता का पूर्ण उपयोग कर सकेंगे। बुध की ये स्थिति वास्तव में आपको काफ़ी सपोर्ट करेगी आपके कार्य क्षेत्र में। तो बुध के गोचर के हिसाब से अगर देखा जाए तो ये मंथ आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है और आप अपने खुद के लिए ज़्यादा से ज़्यादा बिजी रहें, अपने कैरियर पर्पज से अगर ज़्यादा से ज़्यादा बिजी रहें तो आपके लिए बेहद अच्छा है।
तो बुध का गोचर वास्तव में आपको बहुत अच्छा रहेगा, भाग्य स्थान पर गोचर है तो आप कैरियर के मामले में या पर्सनली कुछ मामलों में बहुत भाग्यशाली रहेंगे। उसके बाद बुध यहाँ से राशि परिवर्तन कर रहे हैं। बुध का जो राशि परिवर्तन होगा लगभग 14 जून के बाद होगा। 14 जून के बाद ये मिथुन राशि में आएँगे, जहाँ वो अपने खुद के घर में होंगे। तो 14 जून के बाद आप अपने कैरियर में थोड़ा सा स्टेबल होते हुए खुद को देखेंगे। इस समय कैरियर पर्पज से कोई नया डिसीजन लेना चाहते हो तो ले सकते हो। इस समय वास्तव में आप अपने बॉस के साथ और अपने कलीग्स के साथ बहुत अच्छे से संतुष्ट रहेंगे। इस समय आप थोड़ा अच्छे से फोकस कर पाएँगे अपने काम पर और अपने घर के कार्यों पर भी साथ साथ में, क्योंकि बुध का दृष्टि यहाँ से आपके चतुर्थ हाउस पर रहेगा। इसी प्रकार से अगर देखा जाए तो ये मंथ आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि आपके कैरियर पर्पज से आप अगर कुछ ना कुछ नया प्लान कर रहे हो या आगे के लिए फ्यूचर के लिए कुछ नया सोच रहे हो तो ये मंथ में आपको उसका रणनीति तैयार करना पड़ेगा और ये मंथ स्टार्ट होने से पहले ही आपको ये सब कर लेना चाहिए। बुध का स्थिति आपके दसम भाव में होने की वजह से इस समय ज़्यादा से ज़्यादा क्रिएटिव और काफ़ी कलात्मक आप रहेंगे। इसके साथ साथ अपनी वाणी का अपने करियर में, अपने काम में बेहतरीन यूज कर सकेंगे। तो बुध वास्तव में यहाँ आपको काफ़ी ज़्यादा टैलेंटेड बनाएँगे और जो भी क्षमता आपके अंदर है, कम्युनिकेशन की क्षमता है, चाहे कोई अदर प्रकार की आप में क्षमता है, उसका आप बेहतर से बेहतर इस्तेमाल कर सकेंगे। इसके बाद बुध यहाँ से राशि परिवर्तन कर लेंगे और आपके वो ग्यारहवें भाव में चले जाएँगे। अब बात करते हैं शुक्र के बारे में। शुक्र जो कि आपके दूसरे भाव और शुक्र आपके नवम भाव के स्वामी बनते हैं, जहाँ शुक्र अभी आपके नवम भाव में ही रहने वाले हैं। ये शुक्र यहाँ पर आपको जीवन साथी के साथ कोई लंबी दूरी की यात्रा करवा सकता है, इवन विदेश यात्रा करवा सकता है। इसके अलावा आपका कहीं ना कहीं से दूर से अगर पैसा आता हो, चाहे किसी दूसरे राज्य से या किसी दूसरे देश से पैसा आता हो, पैसा मिलता हो आपको, तो ऐसे मामलों में अच्छी स्थिति रहेगी। शुक्र का यहाँ होना वास्तव में दूसरे लोगों की संस्कृति की तरफ या विदेशों की जो संस्कृति है उसकी तरफ आपको थोड़ा ज़्यादा आकर्षित करेगा। इस समय ज़्यादातर जो आप प्लान बनाएँगे, घूमने फिरने के प्लान आप बना सकते हैं। शुक्र यहाँ तो शुक्र अपने ही घर के हैं, यानी अपने ही खुद की राशि में है। इस वजह से आप इस समय उच्च शिक्षा के लिए कोई प्लान तैयार कर सकते हो, उच्च शिक्षा के लिए इधर उधर की कोई यात्रा कर सकते हो। शुक्र का दृष्टि आपके तीसरे भाव पर रहेगा। तीसरे भाव पर शुक्र का दृष्टि यानी बहुत ज़्यादा क्रिएटिव अगर कोई आपको काम करना है तो आप बहुत अच्छे से कर सकेंगे। शुक्र के इस दृष्टि की वजह से ज़्यादा से ज़्यादा आपको कलात्मक होने में मदद मिलेगी। अपनी कलात्मकता की वजह से एक नई पहचान भी आप लोगों को मिल सकती है। उसके बाद शुक्र यहाँ से राशि परिवर्तन कर लेंगे और मिथुन राशि में आ जाएँगे। मिथुन राशि में शुक्र का गोचर आपके लिए बेहतरीन रहेगा। यहाँ पर फिर से शुक्र आपको आपके कार्य क्षेत्र में बेहतरीन से बेहतरीन सपोर्ट करते हुए नजर आएँगे। ये वही वाली स्थिति है जैसे कि हमने अभी बुध के बारे में बात की थी। यहाँ पर हालाँकि शुक्र का अपना घर नहीं है, तो यहाँ पर जो है शुक्र की जो स्थिति रहने वाली है उसमें आप शुक्र से रिलेटेड किसी भी प्रकार के प्रोफेशन में हैं, आप शुक्र से रिलेटेड किसी भी प्रकार के बिजनेस में हैं, तो दोनों में ही आपको अच्छा सपोर्ट यहाँ पर देखने को मिलेगा।
फिर शुक्र का एस्पेक्ट आपके फोर्थ हाउस पर रहने वाला है। फोर्थ हाउस पर एस्पेक्ट रहेगा तो घर परिवार के साथ थोड़ा सा समय व्यतीत करें, परिवार को थोड़ा समय दें, ज़्यादा अच्छा रहेगा आप लोगों के लिए। इसी प्रकार से ऐसा शुक्र आपको परिवार के साथ समय बिताने के लिए प्रेरित करेगा और थोड़ा समय बिताकर आप बहुत ज़्यादा सेटिस्फाई महसूस कर सकेंगे अपने आप को लेकर। उसके बाद बात करते हैं मंगल के बारे में। मंगल का गोचर बेहद खास है। मंगल आपके तीसरे भाव और आपके आठवें भाव के स्वामी होकर आठवें भाव में ही गोचर कर रहे हैं और यहाँ ये इस मंथ के स्टार्टिंग में चंद्रमा के साथ भी रहेंगे। तो थोड़ा सा यहाँ आपको अलर्ट जरूर रहना पड़ेगा, किसी भी प्रकार की चोट लगे, कोई आपके साथ दुर्घटना हो या आपका कोई शरीर के अंग को खतरा हो या आप अगर ड्राइविंग करते हैं तो एक्सीडेंट वगैरह का खतरा हो सकता है। यहाँ पर मंगल है तो वास्तव में चोट वगैरह लगने से सावधानी रखनी पड़ेगी आप लोगों को। लेकिन ऐसा मंगल आपको जमीन जायदाद के मामलों में, पैतृक संपत्ति के सुख के मामले में और इनलॉज से किसी प्रकार का सपोर्ट दिला सकता है। मंगल का दृष्टि आपके लाभ स्थान पर रहेगा। लाभ स्थान पर रहेगा तो आप सेक्रेट तरीके से धन कमाने के लिए सोच सकते हैं या ऐसा कोई प्लान कर सकते हैं। यहाँ पर दृष्टि होने की वजह से अक्सर मंगल आपके कुछ लोगों से रिश्ते खराब कर सकता है। जिन लोगों को आप बहुत ज़्यादा चाहते हैं, जिन लोगों के साथ बहुत ज़्यादा कनेक्टेड है, उन्हीं के साथ थोड़ा बहुत मनमुटाव होने के चांसेस बनेंगे। मंगल का एस्पेक्ट आपके लगभग दूसरे भाव पर भी है और तीसरे पर भी है, दोनों ही भावों पर मंगल का एस्पेक्ट है तो थोड़ा वाणी को लेकर सावधानी रखिएगा। आप अपनी जो क्रूरता है उसका इस्तेमाल कर सकते हैं और अपनी वाणी से दूसरों का फायदा उठा सकते हैं, दूसरों को प्रभावित करने की बहुत अधिक कोशिश कर सकते हैं। मंगल की इस दृष्टि की वजह से अक्सर अपने जीवन साथी के साथ भी या अपने फैमिली मेंबर्स के साथ भी आपके संबंध थोड़े बिगड़ने के चांसेस बनेंगे, जो कि आपकी वाणी उसमें मेन रीजन बनेगी। तो यहाँ पे देखिए मंगल अगर अष्टम में इस प्रकार से गोचर कर रहे हैं और लगभग पूरे महीने ही क्योंकि मंगल यहाँ है, तो इस मंथ में किसी भी प्रकार का बहुत ज़्यादा जोखिम लेने से आपको बचना चाहिए, क्योंकि मंगल जो है वो तीसरे घर के स्वामी और तीसरे घर को देख रहे हैं, इसलिए अनावश्यक रूप से आपको कोई भी जोखिम नहीं उठाना है, चाहे अपना रिलेशनशिप के लिए हो चाहे किसी भी अन्य काम के लिए। अब ऐसा मंगल जब थर्ड हाउस को दृष्टि डालता है या थर्ड हाउस को एस्पेक्ट करता है तो मंगल इस मामले में आपको सपोर्ट करेगा। अगर आपको किसी भी प्रकार की कोई दिक्कत आ रही है, आपको शत्रुओं से समस्या हो रही है या किसी भी अदर पर्सन से आपको दिक्कत आ रही हो तो, तो मंगल का गोचर आपके लिए कुछ इस प्रकार से रहेगा। गुरु के बारे में बात कर लेते हैं। गुरु जो कि फोर्थ लॉर्ड और सेवंथ लॉर्ड होके आपके नाइन्थ हाउस में गोचर कर रहे हैं। ये समय आपको अपने घर परिवार के साथ साथ अपने जीवन साथी के साथ कहीं ना कहीं लंबी दूरी की यात्रा करने के लिए अच्छा रहेगा। आपको विवाह अगर हो गया है तो विवाह के पश्चात इस समय आपको उच्च शिक्षा के लिए विदेश चले जाना चाहिए या अपने कार्य क्षेत्र या अपने रोजगार के पर्पज के लिए आपको विदेश यात्रा या कोई लंबा टूर करना चाहिए, आपके लिए काफी फेवरेबल रहेगा। अब यहाँ पर गुरु क्योंकि सातवें भाव के भी स्वामी हैं और चौथे के भी स्वामी हैं, तो आपका अगर कनेक्शन विदेश से है, आप कोई बिजनेस करते हैं या आपका कनेक्शन किसी दूसरे स्टेट से है, तो आपको यहाँ गुरु बेहतरीन लाभ दिला सकते हैं। थोड़ा रुचि आपके आध्यात्म में भी रहेगी, लेकिन धन कमाने पर भी उतना ही ज़्यादा फोकस आप लोगों का रहने वाला है। तो गुरु का एस्पेक्ट यहाँ से अगर हम देखेंगे तो आपके लगन पर गुरु एस्पेक्ट कर रहे हैं। लगन को जब भी गुरु एस्पेक्ट करेंगे थोड़ा आध्यात्म की तरफ लेकर जा सकते हैं, क्योंकि यहाँ Ketu का ट्रांजिट ऑलरेडी है।
गुरु का दृष्टि आपके लगन पर है तो वास्तव में आप अपनी जो क्षमताएं हैं, अपनी विवेकशीलता, अपनी बुद्धिमत्ता, उनका बेहतर इस्तेमाल कर सकेंगे। यहाँ पर गुरु का दृष्टि आपके तीसरे भाव पर भी है। तीसरे भाव पर दृष्टि होने की वजह से आप कुछ कलात्मक कार्य कर सकेंगे, कुछ ना कुछ नया सीख सकेंगे और बेहतरीन अनुभव अपने जीवन में कर सकेंगे, जो भी आपके पास क्षमता है जिस भी प्रकार की। इसके अलावा गुरु का दृष्टि पंचम पर है। पंचम पर गुरु का दृष्टि है तो ये आपके लिए बेहद अच्छा रहेगा। इस समय आपको संतान के साथ अच्छे रिलेशंस देखने को मिलेंगे। अगर आप एक स्टूडेंट हैं, अगर आप अभी स्टडी कर रहे हैं तो ये समय आपके लिए काफ़ी अच्छा है। लगभग पूरा महीना आपके लिए स्टडी पर्पज से अगर देखा जाए तो काफ़ी अच्छा साबित होगा। तो गुरु का जो ट्रांजिट ऑलमोस्ट बहुत ही अच्छा साबित होने वाला है आप लोगों के लिए। उसके बाद हम यहाँ से आगे बढ़ते हैं, शनि के बारे में बात कर लेते हैं। शनि की जहाँ तक बात है, शनि अभी छठे घर में गोचर कर रहे हैं, तो फिर भी आपके ऊपर जितने भी जिम्मेदारियां हैं उनको आपको पूरा करना है। इस समय में ज़्यादा से ज़्यादा रिस्पॉन्सिबिलिटी आपको लेनी है और आपको दूसरों की सेवा करनी है। शनि यहाँ है तो थोड़ा संतान पक्ष को लेकर चिंता अवश्य दे सकते हैं। इसके साथ साथ संतान के स्वास्थ्य को लेकर भी थोड़ा इश्यू रह सकता है। आपके ऊपर अगर कोई लीगल मैटर चल रहा है, कोई लीगल केस वगैरह चल रहा है, तो आपको थोड़ी सावधानी बरतने की जरूरत है। अब हम आगे बढ़ जाते हैं यहाँ से और बात कर लेते हैं चंद्रमा के बारे में। चंद्रमा जो कि आपके ग्यारहवें घर के स्वामी है, चंद्रमा का गोचर इस मंथ के स्टार्टिंग में आपके आठवें भाव में रहेगा। ये थोड़ा सा आपके अंदर भय उत्पन्न करेगा, थोड़ी सी अनसर्टेनिटी उत्पन्न करेगा। धन को लेकर एक अच्छी स्थिति यहाँ जरूर बन रही है। धन को लेकर अगर देखा जाए तो अचानक से आपको कहीं ना कहीं प्रॉपर्टी में लाभ या कोई भी धन से जुड़ा हुआ लाभ प्राप्त हो सकता है। चंद्रमा का दृष्टि यहाँ आपके वाणी स्थान पर रहेगा, तो शुरुआती एक दो दिन में आप काफी ज्यादा मीठा बोलेंगे, आप अपनी वाणी से दूसरों को बहुत जल्दी प्रभावित कर सकेंगे और अपना कोई भी काम निकलवा सकेंगे। चंद्रमा उसके बाद लगभग तीन चार तारीख के आसपास गोचर करेंगे नाइन्थ हाउस में। ये समय आपके लिए बेहद अच्छा रहेगा। यहाँ पर चंद्रमा की युति बनेगी इन सारे ग्रहों के साथ, तो ऐसे में आपके लिए ये समय और भी भाग्यशाली रहेगा धन संबंधी मामलों में। चंद्रमा का भी दृष्टि आपके रहेगा लगभग थर्ड हाउस पे, तो ऐसे में आप ज़्यादा से ज़्यादा क्रिएटिव काम कर सकेंगे, क्रिएटिविटी से जुड़े हुए कामों में आपको ज़्यादा सफलता मिलने के चांसेस बनेंगे। चंद्रमा उसके बाद आपके दसम भाव में प्रवेश करेंगे, जहां पर वो आपको कैरियर से रिलेटेड कुछ सहायता जरूर कर सकते हैं। यहाँ पर इसके साथ साथ अपना जो ध्यान है खुद का आपका, वो अपने परिवार के साथ भी पूरा पूरा जुड़ा रहेगा। पारिवारिक कार्यों पर भी पूरा फोकस आप कर सकेंगे। चंद्रमा उसके बाद अपने घर में प्रवेश करेंगे, जहां लगभग वो पाँच छः तारीख के आसपास प्रवेश करेंगे। ये समय आपके लिए धन संबंधी मामलों के लिए बहुत अच्छा साबित होगा। उसके बाद बात करते हैं सूर्य की। सूर्य जो कि आपकी कुंडली में बारहवें भाव के स्वामी हैं। सूर्य का गोचर अगर हम देखेंगे तो सूर्य का गोचर बहुत ही ज्यादा आपके लिए इंपॉर्टेंट है। सूर्य वृषभ राशि में गोचर कर रहे हैं। वृषभ राशि में गोचर करते हुए सूर्य आपके लिए विदेश यात्रा के काफी अच्छे चांसेस बना रहे हैं। आपको उच्च शिक्षा में बहुत बड़ी सफलता मिल सकती है। आप कोई पीएचडी वगैरह कर रहे हैं, किसी भी प्रकार का रिसर्च वर्क कर रहे हैं, तो सूर्य आपको बेहतरीन तरीके से सपोर्ट करने वाले हैं। इसके साथ साथ आप अपने होम टाउन को छोड़कर कहीं दूसरी सिटी में या किसी दूसरे इवन देश में जाकर रहना चाहते हैं, अपने स्टडी करना चाहते हैं कंटिन्यू, तो आपके लिए बहुत अच्छी स्थिति है।
पिता के साथ भी आपके अच्छे संबंध आपको देखने को मिलेंगे। सूर्य उसके बाद देखा जाए तो यहाँ दृष्टि डाल रहे हैं आपके तीसरे भाव पर। तीसरे भाव पर जब इस प्रकार से सूर्य की दृष्टि रहेगी तो आप अपने सभी कामों को लगभग बहुत अच्छे से मैनेज कर सकेंगे, लेकिन थोड़ा बहुत भाइयों के साथ आपको दिक्कतें आ सकती हैं। सूर्य यहाँ से राशि परिवर्तन करेंगे अपना। सूर्य लगभग 15 जून के बाद से राशि परिवर्तन करके मिथुन राशि में आ जाएंगे, जहां पर आपको ज़्यादा से ज़्यादा सपोर्ट मिल सकता है सूर्य का। यहाँ देखिए, अगर आप ऑलरेडी विदेश में सेटल्ड हैं तो ये समय आपके कार्य क्षेत्र में कोई ना कोई आप बदलाव कर सकते हैं, जॉब में बदलाव कर सकते हैं, प्रमोशन वगैरह हो सकता है, या कैरियर के लिए आपको कोई योजना बनानी है अपने खुद के लिए, वो योजना इस समय आप बनाएंगे तो ज़्यादा फायदा आपको मिलेगा। सूर्य यहाँ से आपके फोर्थ हाउस का एस्पेक्ट करेंगे, जहाँ पर आप अपने घर परिवार के कार्यों पर भी पूरा ध्यान देने वाले हैं। तो सूर्य का गोचर आपका चाहे नवम भाव में हो चाहे दसम भाव में हो, ये दोनों ही गोचर आपके लिए बहुत अच्छे साबित होने वाले हैं। बट मेनली आपके लिए जो पंद्रह जून के बाद का गोचर है वो बेहद खास रहेगा। तो इस प्रकार से आप अपने मंथ को प्लान कर सकते हैं। इसके बाद अब हम देखते हैं कौन-कौन से अच्छे और खराब दिन आप लोगों के लिए इस मंथ में आने वाले हैं। अच्छे दिनों की जहां तक बात है, पाँच, छः, नौ, दस, सत्रह, अठारह और इक्कीस से पच्चीस, ये दिन आपके लिए बेहद खास हैं। आपका कोई भी ऐसा काम जो नहीं बन रहा, जिसमें आपको बहुत ज़्यादा मेहनत करनी पड़ रही है, बहुत ज़्यादा हार्डवर्क करना पड़ रहा है, आप उन कार्यों को इन दिनों में प्लान अवश्य करिएगा। उसके बाद देखते हैं कुछ खराब दिनों को। खराब दिनों में देखा जाए तो चंद्रमा का गोचर जब कुंभ राशि में होगा छब्बीस और सत्ताईस को, ये दिन आपके लिए काफ़ी परेशानी भरे रहेंगे। इस समय अपने बॉस से या अपने कलीग से आपको कोई ना कोई परेशानी रहेगी। धन का लेन देन करते समय जरूर आपको सावधानी यहाँ बरतनी चाहिए। चंद्रमा का गोचर एरीज में होगा यानी मेष राशि में, तो एक, दो और तीस तारीख को यह होगा। इस समय आपको बेहद थोड़ी परेशानी रहेगी। आपका अपने लगभग ससुराल पक्ष से मनमुटाव रह सकता है। पैतृक संपत्ति में कुछ ना कुछ आपको इस समय मतभेद देखने को मिलेंगे। यहाँ पर चंद्रमा है तो मानसिक रूप से थोड़ी परेशानी अधिक रहेगी, गुस्सा उस्सा आएगा आपको, या अचानक से आप अपना कोई पैसा या प्रॉपर्टी खो सकते हैं गुस्से में आकर। इसके साथ ही चंद्रमा का गोचर जब मेष राशि में है तो आप बहुत ज़्यादा तनाव में आके, गुस्से में आके कोई अपने लिए गलत फैसला ले सकते हैं जो आपको आगे चलकर काफ़ी परेशान करेगा। फिर चंद्रमा का गोचर लियो में होगा यानी सिंह राशि में ग्यारह से तेरह तक ये गोचर रहेगा। इस समय आप अपना मोटा पैसा कहीं ना कहीं खो सकते हैं अगर आप स्पेकुलेशन में पड़ गए हैं या शेयर मार्केट वगैरह या ऑनलाइन किसी भी प्रकार का कोई ऐप पे आपने पैसे डाले तो आपको बड़ा नुकसान धन के मामले में हो सकता है। तो ग्यारह से तेरह तारीख तक का ये समय है, इसमें आपको विशेष सावधानी बरतनी है। फिलहाल हम पूरा का पूरा डिस्कशन यहाँ कर चुके हैं। फिलहाल वीडियो देखने के लिए आप लोगों को धन्यवाद।